नमस्कार दोस्तों, इनकी उम्र 41 इयर्स हो चुकी है और ऊपर दो महीना हो चुका है। ये काफ़ी बड़े लॉस में अभी चल रहे हैं, करोड़ों के लॉस में चल रहे हैं। तो आगे का जीवन कैसा रहेगा वो इनको जानकारी चाहिए। काफ़ी डर चुके हैं, तो इनके जीवन के हालचाल हम देखने की कोशिश करते हैं। ऊपर क्या क्या इनके प्लस माइनस है। हाँ, साइन है काफ़ी लकी है इनके हाथ में, ऐसा भी नहीं है कि नहीं है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां थोड़ी भी ऊपर की तरफ हो तो ऐसे लोग जो समय पर निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते। ये हाथ कंप्लीट स्क्वेरिश है, बहुत मेहनती होते हैं, मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है और बड़ा भी है, तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी और कंसंट्रेशन भी अच्छा रहता होगा। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और अंगूठा मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति होता है। इस फोटोग्राफ के अनुसार कई लोग एकदम स्ट्रेट फोटो नहीं दे पाते। ये फोटो के अनुसार जुपिटर की उंगली बड़ी दिख रही है। तो जब जुपिटर की उंगली बड़ी हो तो व्यक्ति में ईगो प्रॉब्लम होता है, छोटी छोटी बातों में ईगो हर्ट होता है। और ये एक तरह का रोग है, ये व्यक्तिगत तौर पे भी लोगों को परेशानी में डालता है और इसकी वजह से परिवार भी परेशानी उठाता है। ये जितना हो सके उससे दूर रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। और ये उंगली इस फोटोग्राफ के अनुसार फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। अब इनके माउंट पर चलते हैं। बुध पर्वत पर बहुत सारी खड़ी लाइन है और ये पार्ट उभार पूरा बुध पर्वत। ये व्यक्ति को सुंदरता भी होता है, देता है। रिस्क टेकर भी होते हैं, छोटी छोटी लाइनें ये अच्छे खासे रिस्क टेकर होते हैं, दो चार भाषाओं के जानकार भी होते हैं, ये सारा एडवांटेज होता है। और बिजनेस माइंडेड भी व्यक्ति बनता है इस वजह से। अब इनकी साइनें देखते हैं। अब ये फोटोग्राफ में देखिए, इनके हाथ में स्क्वायर साइन भी है और कंप्लीट स्क्वायर है, ऐसा भी नहीं कि अधूरा है।
ये कंप्लीट स्क्वायर है और काफ़ी बड़ा है। और इनके चंद्र पर्वत पर फिलहाल इनका कोई इंटरनेशनल काम नहीं है और चंद्र पर्वत पर भी ट्रायंगल है, तो कहीं ना कहीं भविष्य में या तो इनके द्वारा या इनका संतान, संतानों के द्वारा इनके जीवन में इंटरनेशनल लेवल का काम बनेगा। कई लोगों के संतान सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन जाते हैं और बाद में सॉफ्टवेयर इंजीनियर कई लोग, मैं ये नहीं कहता कि सारे लोग इंटरनेशनल लेवल का काम करते होंगे, पर कई लोग उसमें इंटरनेशनल लेवल का काम करते देखे गए। वर्तमान में ऐसा कोई इनका काम नहीं है। एक जगह पर जो साइन नज़र आ रही है, यहाँ पर ये एक लाइन जा रही है और ये ऐसे चल रही है और एक लाइन ऐसे जा रही है और इस तरह से एक साइन बन रही है। तो ये इस तरह से बनती है, इसको fish sign नहीं गिनते, और ये लाइन के द्वारा ये बन रही है। तो यहाँ पर भी कोई ऐसे संकेत नहीं है, ये इस तरह से बननी चाहिए। तो ऐसे कोई संकेत इनके हाथ में नहीं दिख रहे यहाँ पर, पर बाकी जगह पर है, वो भी मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। एक और चीज़, ये कई कोशिश की पर ये निकाल नहीं पाए। मुझे ऐसा लगता है यहाँ पर भी इनके हाथ में साइन है जो ये निकाल नहीं पाए, पर उसी साइन के अंदर अगर वो कंप्लीट होगी तो उसके अंदर एक छोटी ज़रूर क्लियर कट है, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। अब इनकी नाड़ी का रेखा से देखिए कितनी बढ़िया साइन बनी हुई है। फिर यहाँ पर भी है, ये बाद में मेरा ध्यान गया। तो साइनों के तो अच्छे खासे धनी है ये, एक यहाँ पर भी है और एक इस जगह पर भी है। तो साइनें तो इनके हाथ में अच्छी है, कोई उसमें है, पर इनको चाहिए वैसी धन रेखा जीवन में नहीं मिली है।
तो palmistry में कहावत है, यानी मैं कहता हूँ, एक ये जीवन हमारा ऑर्केस्ट्रा की तरह है। जब सारे यंत्र प्रॉपर बजते हैं तब हमें उसकी बेनिफिट मिलती है, तो उस अच्छा सुर जीवन में निकलता है। एक अच्छा बज रहा है यंत्र और दूसरा यंत्र अगर बेसुरा राग गा रहा है तो हमें वो लेवल की समृद्धि नहीं मिलती। तो इनके साथ भी यही कंडीशन है। यहाँ पर विद्या रेखा है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और लोग बेसिक नॉलेज की वजह से लोग पूछ पूछ कर भी काम करते हैं। ये पार्ट थोड़ा सा उभार है, थोड़ा नहीं अच्छा खासा है, तो ऐसे लोगों को सुबह उठने में आलस्य फील होता है, अच्छा नहीं लगता। और ये पार्ट हल्का सा दबा हुआ है, तो ऐसे लोगों को जीवन भर तीन चीज़ें होती है। इंटरेस्ट पे करना होता है जीवन भर, कितनी भी समृद्धि आ जाए व्यक्ति इंटरेस्ट पे करेगा करेगा करेगा। सेकंड, कोई भी काम आसानी से नहीं होता, हार्डवर्क होनी करनी पड़ती है। और तीसरी वस्तु, इसे कैसे मैं समझाऊं, हार्डवर्क लेट, कोई भी वस्तु मिलेगी तो देरी से मिलेगी। अगर बैंक बैलेंस भी होगा और आपने अच्छी कार लेने का सोच भी दिया तो भी आप परचेस नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो पैसा कहीं ना कहीं आपको अरेंज करना है, कहीं और की ज़रूरत है। और वो मॉडल जब आप खरीदोगे तब तक उसकी क्रेज़ भी दिमाग से निकल जाती है। ये शनि पर्वत दबे वालों का ये प्रॉब्लम रहता है और कोई भी काम एक बार में होएगा ही नहीं इनका। जुपिटर माउंट काफ़ी उत्तम है, तो पारिवारिक और पारिवारिक और सांसारिक सुख जीवन में अच्छा मिलता है। और इनके हाथ में एक माइनस पॉइंट जरूर है, ये क्रॉस बन रहा है, इसकी वजह से पिता के साथ मतभेद या पिता का साया छोटी उम्र में चले जाना या पिता से दूर रहना, कोई ना कोई एक माइनस पॉइंट होता है। और इनके साथ पिता से मतभेद चलते हैं, यानी पिता जो बोलेगा वो पुत्र को समझ में नहीं आता और पुत्र जो बोलेगा वो पिता को समझ में नहीं आता, और चीज़ें रुक रुक कर होगी, यानी इतनी आसानी से इजीली नहीं होता। जरा सा आगे बढ़े तो कोई ना कोई टांग खींचने वाला मिल जाता है, या हालत ऐसे पैदा हो जाती है कि हमें पीछे आना पड़ता है। मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको।
एक लाइन ये व्यक्ति को धार्मिकता देती है, एक तरह का गुरु वलय है। बुढ़ापे में और धार्मिक बनते जाएंगे ये। पैसे वाले होंगे, ये बहुत अच्छी साइन वाले हैं, तो ये किसी मंदिर के ट्रस्टी भी बनेंगे, क्योंकि इस, इनके हाथ में साइन मजबूत है। और ऐसे लोग ट्रस्टी मीन्स किसी मंदिर के कर्ता धर्ता, उसको चलाने वाले, उस समितियों को चलाने वाले अध्यक्ष बनते या इस तरह के कार्य करते व्यक्ति। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह की मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति में होते हैं। अब इन्होंने, इनको डर लगता है नाम खराब होने का, तो ये एक लाइन मुझे एक इतनी सी खड़ी दिख रही है, अगर ये यहाँ पर भी होगी तो जीवन में ये नाम खराब करने नहीं देती। पर मुझे इस फोटोग्राफ में केवल इतनी ही दिख रही है तो मैं जजमेंट नहीं दे पाता हूँ। अगर ये यहाँ से 99% तो है, किसी और फोटो में भी देखने की कोशिश करेंगे, अगर ये लाइन होगी तो व्यक्ति का नाम खराब नहीं होता। अंदरूनी मंगल अच्छा है तो शारीरिक ऊर्जा अच्छी खासी होती है। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा, जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। जैसे हमने स्क्वायर देखा था वैसे यहाँ पर देखिए ट्रायंगल है और काफ़ी बड़ा ट्रायंगल है, तो इनको विदेश सेटलमेंट या विदेश के कामकाज का, विदेश से धन प्राप्ति का योग बनेगा, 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 क्योंकि स्क्वायर भी बड़ा है इनके हाथ में और यहाँ पर ट्रायंगल भी है, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल है। हाँ, कवि होंगे तो ये बात नहीं होती, पर स्क्वायर अपना फायदा तो देगा ही। ये व्यक्ति को कवि बनाता है, विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है। और चंद्र पर्वत भी देखिए कितना उत्तम है। ऐसे लोगों को पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। एक तरह की ये एडिक्शन लाइन है। व्यक्ति थोड़ी देर काम करे तो उसे खालीपन का एहसास होता है। उस खालीपन को भरने के लिए कोई ना कोई नशे का शिकार होता है। अब नशा यानी आप कोई उसको दारू गांजा मत गिन लेना, चाय का भी नशा हो सकता है, सिगरेट का नशा हो सकता है, कॉफ़ी पी सकता है, धर्म का भी नशा होता है। तो दुनिया भर के नशे कोई भी व्यक्ति ये कार्य करता है उस खालीपन को भरने के लिए। शुक्र पर्वत पर बहुत सारी बारीक लाइन है, मैं इसका भी उपाय दे दूंगा। ये व्यक्ति को बंधन जैसा फील कराती है, यानी ऐसा लगता है जैसे किसी ने जकड़ के रखा हो, तो मैं इसका उपाय दे दूंगा। और शुक्र पर्वत अच्छा है तो व्यक्ति रहता अच्छा है, लग्जरी लाइफ का शौक होता है, ये सारे गुण व्यक्ति को मिलते हैं।
हृदय रेखा देखिए, कंप्लीट जुपिटर से निकल रही है। भरोसे लायक इंसान होते हैं, किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से लेकर आएंगे, इतने भरोसे लायक होते हैं। और ये थोड़ी सी लाइन यहाँ पर झुक भी रही है तो व्यक्ति को गुस्सा भी रहता है। और इस तरह से फोर्क बनता है तो ऐसे लोग अपनी बातें भी अच्छी तरह से समझा पाते हैं। और ये लाइन है, मित्रों को, सगे समझे को पैसा देंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये लाइनें माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। और ये लाइनें व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन पूरी जुपिटर के पास से शुरू हो रही है तो व्यक्ति को महत्वाकांक्षा दिलाती है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ये धार्मिकता आती जाएगी। प्लस छोटी है तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा दबाव आने पर गुस्सा भी आता होगा, विस्फोटक हो जाते हैं। पर ये गुस्सा थोड़ी देर के लिए ही रहता है, बहुत ज़्यादा देर नहीं चलता, टेम्परेरी होता है। पर तुरंत विस्फोटक होते हैं, तुरंत जरा सा दबाव आया तो। और चंद्र की ओर झुकती है तो घर में एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करेंगे, बाहर वालों के लिए उत्तम होते हैं। तो ये इतने पॉइंट इनको मिलेंगे। अब इनकी जीवन रेखा को समझने की कोशिश करते हैं। एज ट्वेंटी नाइन में राहु रेखा ने काटा, फिर थर्टी वन में राहु रेखा ने काटा, फिर थर्टी सेवन में राहु रेखा ने काटा, फिर थर्टी नाइन में छोटी सी राहु रेखा ने काटा। उसके बाद एक बड़ी राहु रेखा यहाँ पर काट रही है, ये एज ऑफ फोर्टी वन। उसके बाद फोर्टी टू, फोर्टी थ्री में भी छोटी राहु रेखा काट रही है। उसके बाद फोर्टी सिक्स में काट रही है। उसके बाद फिफ्टी फोर में काट रही है। फिफ्टी फोर से लेकर फिफ्टी एट तक छोटी छोटी राहु रेखा है, बहुत बड़ी नहीं है। फिर सिक्सटी थ्री, सिक्सटी टू में काट रही है और एक ऑफशूट है। और उसके बाद सिक्सटी सिक्स में एक राहु रेखा काट रही है और यात्रा रेखा है। इतनी राहु रेखा इनको परेशान करेगी। उसके बाद कोई खास राहु रेखा है मुझे दिख नहीं रही है सिक्सटी सिक्स के बाद।
अब इनकी धन रेखा पर देखने की कोशिश करते हैं। एक यहाँ पर 34 या 35 के आसपास दो छोटे-छोटे नुकसान गए होंगे या परिवार का खर्चा आया होगा, ये दो कट। उसके बाद एक 41 में ये ज़बरदस्त नुकसान गया, इस लाइन ने काटा। केवल ये प्रॉब्लम नहीं है, इसके आगे भी एक 46 के आसपास ज़बरदस्त लॉस जाएगा इनको। ये लाइन, ये इन्वेस्टमेंट होगा इनके जीवन में 49 या 55, 50 के आसपास, और एक छोटा सा लॉस जाएगा 57 इस लाइन पर और इस लाइन पर 58 पे। अब इनकी धन रेखा को समझने की कोशिश करते हैं। इनकी धन रेखा ऐसी कोई दमदार पहले भी नहीं थी, तो साइने होने से बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। हाँ, फिर भी फ्लो घूमता है इनके पास, आम लोगों से ज़्यादा फ्लो घूमता है, पर बहुत बेकार धन रेखा थी। उसके बाद तीन साल इनको अच्छी ग्रोथ मिली होगी। उधर भी कोई बहुत ज़्यादा अच्छी धन रेखा नहीं कहूँगा, पर तो भी ठीक थी और इन्होंने एक्सेप्ट भी किया। ये ढाई या तीन साल का अच्छा ग्रोथ मिला होगा इनको। उसके बाद थर्टी नाइन से थोड़ी सी डिस्टर्बेंस चालू हुई और ये कट लगा फोर्टी वन में, और यहाँ तक ये धन रेखा पूरी खराब है इस जगह तक। ये जो काम करते होंगे ये दो साल भरपूर कमज़ोर चलेगा, क्योंकि यहाँ पर पूरा डॉट है। हो सकता है यह साइन भी हो इस जगह पर, क्योंकि इतनी क्लियरिटी तो ये दे नहीं पाए, पर ये दो साल का पीरियड तो खराब है ही है। फोर्टी टू तक तो ये खराब पकड़ ही सकते, फोर्टी टू या फोर्टी टू एंड हाफ तक इस धनरेखा पर। फिर धीरे धीरे थोड़ा सा ये लाइन अच्छी बनती जाएगी, यहाँ पर भी ठीक ही है। और ये जो फोर्टी सिक्स का लॉस, फिर यहाँ से कुछ लाइन थोड़ी सी सुधरते हुए दिख रही है। एक नया व्यवसाय चालू होगा, ये वर्तमान में ही दिख रहा है। अब ये दूसरे फोटोग्राफ में देखने की कोशिश करते हैं।
एक नया काम चालू होगा इस जगह पर, और इसकी एज देखें तो वर्तमान में ही है, और ये लाइन में थोड़ी सी खूबसूरती दिख रही है। और एक नया व्यवसाय 49 के आसपास भी चालू होगा, वो भी देगा। पर इनकी जो साइनें है उसके सामने जो मजबूती चाहिए धन रेखा की, वैसी मजबूती एकदम स्ट्रांगनेस तो कभी भी नहीं है। पर इस एज के बाद ये धन रेखा अच्छी है और इस एज के बाद ये धन रेखा भी बेटर बन रही है, और ये तो अच्छी है ही है। तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। अभी कोई ना कोई नया काम इनके जीवन में आएगा और वो इनका बेड़ा पार चलाएगा। पर आगे चलकर ये समृद्ध तो बनेंगे, उसमें कोई ना नहीं। पर जितनी साइनों का प्रभाव है उतना इनको कभी नहीं मिलने वाला। जो इस तरह अभी जो वर्तमान में मेरे फोटोग्राफ है मेरे पास, वो हिसाब से मैंने जजमेंट लगाया। पर इतनी अच्छी साइन है तो करोड़ों में तो खेलते ही रहेंगे, करोड़ों कमाएंगे। हाँ, ये जैसा लॉस सहन किया वैसे ही लॉस यहाँ पर भी होगा इनको। पर जीवन की गाड़ी उत्तम तरीके से चलती जाएगी और एक सर्टन एज के बाद ये समृद्धि इनको दिखती जाएगी। बाकी ये शनि दबाए तो ब्याज तो जीवन भर चुका नहीं है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।